Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों, क्लास ट्वेल्थ का हमारा जो एक्सरसाइज फाइव चल रही है, चैप्टर फाइव, उसमें आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 5.7। इसके पहले 5.6 तक मैंने आपको सब कुछ करा रखा है। आई होप आपको कहीं पर कोई डाउट नहीं होगा। इफ़ एनी डाउट प्लीज़ मेरे को बताइए तो मैं उस क्वेश्चन को आपको कराऊं। sanchari क्लियर है सब कुछ?
Yes sir.
चलिए दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं 5.7। 5.7 के टॉपिक में आज हमारे पास जो टास्क है वो है बेटा डबल डेरिवेटिव का। मतलब आज हमें डबल डिफरेंशिएशन सीखना है कि हम फंक्शन को टू टाइम्स डिफरेंशिएट कैसे करेंगे। तो आज हमारा मेनली जो टास्क है, हमको डबल डेरिवेटिव करना है, मतलब फंक्शन को हम दो बार डिफरेंशिएट करने वाले हैं, ठीक है ना।
Yes sir.
देखिए तो स्टार्ट करते हैं। चलिए तो टॉपिक बना लीजिए, डबल डिफरेंशिएशन। इसी का नाम डबल डिफरेंशिएशन है और इसी को हम डबल डेरिवेटिव भी कहते हैं और it is called double derivative. Derivative. देखिए इनको अलग-अलग नाम से जाना जाता है, क्या इनके लिए नोटेशंस यूज होते हैं, जरा उन नोटेशंस को देख लीजिए, समझ लीजिए कि क्या-क्या नोटेशन हम डबल डेरिवेटिव के लिए यूज़ किया करते हैं। जैसे हमारे पास कोई फंक्शन है y is equal to f x, अगर इसका हम सिंगल टाइम डिफरेंशिएशन कर देते हैं तो इसको हम operator d by d x देते हैं और ये बन जाता है d by d x. और d by d x के बाद इसकी जो वैल्यू हो जाती है ये हो जाती है f dash x. Because actually आप करते क्या हो, आप ऑपरेट करते हो d by d x को किसके ऊपर ऑपरेट करते हो, एफ एक्स के ऊपर, और आपका जो फंक्शन निकल करके आता है that is f dash x. अगर आप अगेन यहाँ पे differentiating with respect to x कर देंगे, अगर आप यहाँ पे फिर से again differentiating with respect to x कर देंगे तो क्या हो जाएगा, d by d x of किसका d by d x, d by d x का, तो फिर से डिफरेंशिएट कर दिया तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास d by d x का अगेन डेरिवेटिव। सो हमारे पास पहले क्या आया था, एफ डैश एक्स आया था, और अब हम उसका फिर से डिफरेंशिएशन करने जा रहे हैं So you will have d two y by d x two. जी हाँ, ये याद रखिए इस नोटेशन को, d two y by d x two, और इसे हम कहते हैं एफ डबल डैश एक्स। तो इसका नाम क्या है पहले वाले का? D y by d x, इसे एफ डैश एक्स भी कहते हैं, इसे वाई वन भी कहते हैं, इसे वाई डैश भी कहते हैं। ओके, अलग अलग नाम है, एक ही चीज के अलग अलग नाम है। पहला नाम है d y by d x, दूसरा नाम है एफ डैश एक्स, इसी का नाम है वाई वन, इसी का नाम है वाई डैश। अगर फिर से डिफरेंशिएट कर दिया तो इसी को बोलते हैं हम d two y by d x two, इसी को बोलते हैं हम एफ डबल डैश एक्स, इसे ही हम वाई टू बोलते हैं और इसे ही हम वाई डबल डैश बोलते हैं। तो आप इन सिंबल्स को पहचान लीजिए, ठीक है ना। सिंपल फंक्शन को वाई बोलते हैं, एक बार जब डिफरेंशिएट होता है तो इसे डी बाई डी एक्स बोलते हैं, जब दो बार डिफरेंशिएट होता है तो d two y by d x two बोलते हैं। ऑर्डर को ध्यान दीजिए, पहला वाला टू डी के ऊपर लगा है, दूसरा वाला टू एक्स के ऊपर लगा है, ठीक है ना। वाई को ही हम एफ एक्स बोलते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं एफ डैश एक्स, इसे ही हम वाई वन बोलते हैं और इसे ही हम वाई डैश बोलते हैं। इसे हम एफ डबल डैश एक्स बोलते हैं, इसे ही हम वाई टू बोलते हैं और इसे हम वाई डबल डैश कहते हैं। क्लियर बेटा?
Yes sir.
चलिए आइए इसके सवाल देखते हैं। इसका पहला क्वेश्चन करते हैं जो बहुत इजी सा क्वेश्चन दिया गया है आपके बुक में। ये देखिए, ये रहा आपका सवाल। क्या कह रहा है? Find the second order derivative of the function from one to ten. तो क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट डेरिवेटिव किया आपने टू एक्स प्लस थ्री और सेकेंड डेरिवेटिव टू एक्स का टू हो जाएगा और थ्री का जीरो हो जाएगा। बोलिए क्लियर बेटा?
Yes sir.
इसमें कुछ है ही नहीं बताने जैसा। अगला क्वेश्चन देखिए, डबल डेरिवेटिव निकालना है तो फर्स्ट डेरिवेटिव ट्वेंटी एक्स की पावर नाइनटीन और जब उसको दो बार डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो ट्वेंटी इंटू नाइनटीन अपने पास थ्री एट्टी एक्स की पावर एटीन आ जाएगा। Any problem?
No sir.
चलिए एक्स कॉस एक्स, ये क्वेश्चन थोड़ा सा ठीक लग रहा है, इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो we have the given function y is equal to x cos x, so y equal to x cos x. अब डिफ्रेंशिएट कर देता हूं मैं, differentiate with respect to x. So d by d x equals to d by d x of x cos x. पहला डिफ्रेंशिएशन करता हूं। So d by d x equals to क्या लगेगा बेटा? First function into differentiation of second function plus second function into differentiation of first function. So x cos x का differentiation minus sin x plus cos x और x का one, so it will be minus x sin x plus cos x. ये हो गया हमारे पास d by d x, equation number one. बोलो क्लियर है बेटा?
Yes sir.
ये हमने फ़र्स्ट डेरिवेटिव निकाल लिया। अब इसको हमको सेकेंड डेरिवेटिव करना है मतलब हम इसको टू टाइम्स डिफरेंशिएट करेंगे। तो डी बाई डी एक्स के बाद हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? लिखेंगे again differentiating with respect to x. तो जैसे ही आप यहाँ पे d by d x imply करोगे d by d x के ऊपर तो यहाँ भी आपको अप्लाई करना पड़ेगा d by d x of minus x sine x plus cos x. अब d by d x दो बार आपने लगा दिया, so it will become d two y by d x two equal to d by d x of minus x sine x and d by d x of cos x. Okay, so यहाँ पे माइनस साइन बाहर ले लीजिए, d by d x of x sine x और d by d x of cos x. Cos x का डिफरेंशिएशन आप लोग जानते हैं माइनस साइन एक्स होता है। ब्रैकेट लगे रहने दीजिए because plus and minus अभी माइनस हो जाएगा। चलिए तो माइनस, अब इसके बाद में क्या होने वाला है, देखिए first function into differentiation of second function plus second function into differentiation of first function जो कि x है, ओके, और प्लस माइनस साइन एक्स, ये बिल्कुल ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये माइनस बाहर लगा हुआ है, लगे रहने दीजिए, ये हो जाएगा x, sine x का differentiation cos x plus sine x, x का हो जाएगा वन और बाहर है माइनस साइन एक्स। चलिए ओपन कर दीजिए माइनस साइन को, तो minus x cos x minus का sine x and again minus का साइन एक्स, तो ये हो गया minus x cos x minus two sine x, ये आंसर आ गया हमारे पास, ठीक है। Minus x cos x minus two sine x, so this is the answer. चलिए चेक करते हैं आंसर हमारा सही की गलत है। Minus x cos x minus two sine x, बिल्कुल सही, ब्रैकेट में इस तरीके से दिखाई देगा ये अगर आप माइनस कॉमन ले ले तो, ठीक है। So minus common x cos x plus two sine x, clear है बेटा?
Yes sir.
हम्म, तो इस तरीके से ये हमारा कंप्लीट हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन पर बात करते हैं। ये देखिए y equal to log x है, इसका डिफरेंशिएशन करते हैं। सिमिलरली काफ़ी सारे क्वेश्चंस हमारे सामने दिए हैं, आइए इनका हम डिफरेंशिएशन करते हैं।
चलिए एक क्वेश्चन ये आता है टेन इनवर्स एक्स, तो इसको भी आप दो बार डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। कैसे कर लिया देखिए, सबसे पहले d by d x tan inverse x तो one upon one plus x square, फिर इसके बाद न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का रूल लगा दिया, ठीक है ना। तो denominator into differential of numerator minus numerator into differential of denominator divide by denominator का होल स्क्वायर। तो ये क्वेश्चन हमारा इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। चलिए हम्म। नौ बजे से। कौन से क्वेश्चन पे आ गए बेटा?
Sir six.
ठीक है करो। सर की क्लास नौ बजे से। हम्म। ओके देखिए हम डिस्कस कर रहे हैं question number six, question number seven.
और क्वेश्चन है यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करना है y equal to e की power x sine of five x. Double differentiate करना है ना बेटा? यस ठीक है sanchari, यही क्वेश्चन है।
Yes sir.
तो differentiating with respect to x first time करेंगे तो d by d x, यहाँ पे d by d x of
No sir no sir no sir ये सेवन्थ नहीं है ये सिक्स्थ है।
ओके ओके तो आपको सेवेंथ ये सिक्स्थ मैंने लिखा है राइट ये बन गया आपसे?
Yes sir.
चलिए सेवेंथ लिखा है हमारा क्वेश्चन है e की power six x into cos three x, यही ना?
Yes sir.
Seventh question is e की power six x into cos three x करना है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास है y equal to e की power six x multiply by cos three x, ये क्वेश्चन हमें करना है, आइए करते हैं। तो सबसे पहले differentiating with respect to x, d by d x equals to d by d x of e to the power six x multiply by cos three x. So first function second function का रूल लग जाएगा, first function into differentiation of second function plus second function into differentiation of first function. Clear बेटा?
Yes sir.
So e to the power six x cos three x का डिफरेंशिएशन। अब बेटा देखिए, अब टीवी लेने का समय नहीं है, अब आप डायरेक्टली डंडा मेथड अप्लाई करो। तो सबसे पहला डंडा कॉस पे चलेगा, तो कॉस का हो जाएगा माइनस साइन एक्स, तो एक्स के प्लेस पे थ्री एक्स बैठा हुआ है। याद आया कुछ?
Yes sir.
तो पहले कॉस पे डंडा चलता था, कॉस का माइनस साइन, बाकी की चीज के वैसे ही रख दो। फिर थ्री एक्स पे डंडा चलेगा तो थ्री एक्स का हो जाएगा थ्री, एक्स का हो जाएगा वन, तो मल्टीप्लाई बाई थ्री आ जाएगा ये। ओके,
Yes sir.
और फिर यहाँ पे यहाँ पे सिक्स एक्स आएगा। फिर यहाँ पे देखिए cos three x cos three x ही रहेगा। ई की पावर सिक्स एक्स को कैसे करते थे आप भूल गए हैं इसलिए ऐसा पूछ रहे हैं। ई की पावर सिक्स एक्स, तो काश तुम ई की पावर एक्स होते तो इसको हम लोग टी सपोज कर लेते थे, याद है?
Yes sir.
So d by d x of e की पावर टी ये बन जाता था d by d t e की power t and here d t by d x. तो ई की पावर टी का ई की पावर टी ही आएगा और d by d x t किसको माना आपने? सिक्स एक्स को। तो ये कितना हो जाएगा? ई की पावर सिक्स एक्स और सिक्स एक्स का डिफरेंशिएशन सिक्स कांस्टेंट वन, यानी कि सिक्स टाइम्स ई की पावर सिक्स एक्स। तो ये हो गया हमारे पास ई की power six x minus sign बाहर ले आइए, साइन थ्री एक्स बनेगा, मल्टीप्लाई थ्री बनेगा, और यहाँ मैं भूल ही क्या लिखना, ई की पावर सिक्स एक्स का कितना बताया मैंने, सिक्स ई की power six x plus six e की पावर सिक्स एक्स और ब्रैकेट में कॉस ऑफ थ्री एक्स।
Yes sir.
और इसको सिंप्लीफाई कर लूँ तो माइनस थ्री ई की power six x minus three e की power six x sine three x plus cos three x, ठीक है, plus six cos three x, ये होगा।
Yes sir.
तो ये हमारे पास डी बाई डी एक्स इतना आ चुका है, ये देख लीजिए। यहाँ से हम थ्री ई की पावर सिक्स एक्स यदि हम कॉमन ले लें तो थ्री टाइम्स ई की पावर सिक्स एक्स यदि कॉमन ले लें तो माइनस थ्री एक्स बच जाएगा, माइनस साइन थ्री एक्स और plus two cos three x. तो इसको पलट के मैं लिख सकता हूँ थ्री टाइम्स ई की पावर सिक्स एक्स, इधर पे two cos three x minus sine three x. ये मेरे पास आ गया d y by d x. Check कर लें एकदम, तो चेक किया हमने थ्री ई की power six x minus sine three x plus two cos three x, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यहाँ तक हमारा आंसर आ चुका है।
Yes sir.
अब एक बार फिर से इसको हमको डिफ्रेंशिएट करना है, तो हम इसको फिर से डिफ्रेंशिएट कर देते हैं और लिखेंगे हम again differentiating with respect to x. Clear बेटा? So here we have d two y by d x two equal to d by d x of जो हमारे पास फंक्शन आया है, क्या फंक्शन आया है, थ्री ई की power six x two cos three x minus sine three x, ये है।
Yes sir.
तो थ्री कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पे आप दो फंक्शन ट्रीट कर सकते हैं फर्स्ट और सेकंड की फॉर्म में, तो इसे फर्स्ट ले लीजिए और इस होल को सेकंड ले लीजिए, ठीक है बेटा।
Yes sir.
तो चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। फर्स्ट फंक्शन ई की power six x into differentiation of second function that is equal to two cos three x minus sine three x, first into second का differentiation plus second function two cos three x minus sine three x, second function into first का डिफरेंशिएशन क्या है भाई साहब, फर्स्ट यहाँ पे ई की power six x. Clear sanchari?
Yes sir.
Now it is three बाहर है <clears throat> ओके थ्री है बाहर, यहाँ पे e to the power six x differentiate करता हूँ, देखो टू तो कोफिशिएंट है कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा।
Yes sir.
कॉस थ्री एक्स का माइनस साइन थ्री एक्स सबसे पहले कॉस के ऊपर और बिल्कुल सही very good dot three okay और minus Sine three x का हो जाएगा cos three x into three हाँ बिल्कुल सही।
Sine x dot three. Yes sir. Cos three x dot three.
और यहाँ पे ये पैक कर दीजिए, क्योंकि ये इसका डिफ्रेंशिएशन हो चुका है, बीच में लगाइए प्लस और फिर two cos three x minus sine three x second function और इसका डिफ्रेंशिएशन अभी हमने किया था।
Yes sir.
इसका डिफ्रेंशिएशन हमने अभी किया था। कितना आया था बेटा? आ, हमारे पास इसका डिफ्रेंशिएशन बिल्कुल सही।
E to the power six x dot six.
तो we can write six e to the power six x चलिए देखिए अब यहाँ से ये पूरा कॉमन है और ये पूरा कॉमन है तो हम एटलीस्ट ई की पावर सिक्स एक्स तो कॉमन ले ही सकते हैं। तो थ्री ई की पावर सिक्स एक्स पूरे से कॉमन आ गया ये उठ के बाहर आ गया ये भी उठ के बाहर आ चुका है।
Yes.
अब जो बच गया हम लिख देते हैं टू थ्री ज़ा सिक्स और माइनस सिक्स हो जाएगा minus six sine three x होना है बेटा? टू थ्री सिक्स हो गया।
Yes sir.
और यहाँ पे minus three cos three x clear? अब सिक्स का मल्टीप्लाई होगा क्योंकि हमने सिक्स को कॉमन नहीं लिया है तो सिक्स का मल्टीप्लाई टू के साथ होगा तो सिक्स टू ज़ा twelve plus twelve cos three x और minus six sine three x.
Yes sir.
चलिए सिंप्लीफाई कर देते हैं। Three e to the power six x तो माइनस का सिक्स है और माइनस का सिक्स है दो बार तो माइनस माइनस प्लस हो जाएँगे तो माइनस ट्वेल्व हो जाएगा और ये ट्वेल्व कॉस थ्री एक्स में से थ्री कॉस थ्री एक्स जाएगा तो plus nine cos three x minus twelve sine three x. ठीक है बेटा?
Yes sir.
ओके, यहाँ से मैं मैक्सिमम थ्री कॉमन ले सकता हूँ तो यदि मैं थ्री कॉमन लूँगा एक अंदर से तो यहाँ से थ्री का आएगा, यहाँ से थ्री आएगा तो थ्री थ्री ज़ा नाइन बन जाएगा, nine e to the power six x और यहाँ पे बच जाएगा three cos three x minus four sine three x. ये हो गया हमारे पास आंसर। तो इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए नाइन ई की power six x three cos three x minus four sine three x, बिल्कुल यही आंसर आया हमारा। बोलो क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Any problem?
No sir. Sir हम यहाँ डायरेक्ट कर सकते हैं ना, कोई एक्सप्लेनेशन तो नहीं देना पड़ेगा?
So this obviously बिल्कुल नहीं, कोई जरूरत नहीं है। आप डेडिकेटेड क्वेश्चन दो मार्क्स का आएगा तब बात अलग है कि आपको साइन थ्री एक्स का दिखाना पड़ेगा। अब इसमें आपको इतना कुछ नहीं करना है कि आप इतना हर बार टी दिखाएँ, ऐसे तो आप टी लेते लेते थक जाओगे। कितने बार आपको टी लेना पड़ेगा? यस कि नो?
Yes sir.
Yes, तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है ना। बड़े क्वेश्चन की बात अलग होती है, ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन है। Any problem?
No sir. Sir जैसे कि ज़रूरी नहीं है ना कि हमारा आंसर बिल्कुल आंसर शीट से मैच हो, मतलब एक दो स्टेप ऊपर नीचे।
हम्म, हाँ हाँ हाँ, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। केवल प्रूफ that में जरूरी रहता है कि वहीं तक लेके आइए, ऐसा कुछ नहीं है। अब जैसे यहाँ पे आपने मान लीजिए थ्री कॉमन नहीं लिया, ये यहीं तक छोड़ दिया आपने, तो भी आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
चलिए देख रहे हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है। Question number eleven, if y equal to five cos x minus three sine x, prove that d square y by d x square plus y equal to zero. तो इस क्वेश्चन को हम दो मेथड से करते हैं, दो मेथड्स हम यहाँ पे लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं दो मेथड्स? देखिए, एक मेथड ऐसी है जिसमें बिल्कुल बच्चे को दिमाग नहीं लगाना है, बिल्कुल लड्डू मेथड। और दूसरी मेथड जो है वो ये है कि आप क्वेश्चन को ही आंसर में कन्वर्ट कर दो, आपका क्वेश्चन ही आंसर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये जो मेथड है ना बेटा, ये थोड़ी छोटी पड़ती है, ये मेथड थोड़ी छोटी पड़ती है। चलिए देखते हैं हम दोनों मेथड्स क्या कह रहा है क्वेश्चन हमारे पास, उसको डिस्कस करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर इलेवन की हम बात कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारे पास कह रहा है कि if y equal to five cos x six minus three sine x, ये क्वेश्चन दिया गया है और हमसे प्रूफ करने को कह रहा है then prove that d two y by d x two plus y equal to zero. तो पहले मैं आपको ऑर्डिनरी मेथड बताता हूँ, जैसे एकदम सिंपल, बिल्कुल ना दिमाग लगाने वाली मेथड। तो क्या करेंगे, आपको डबल डेरिवेटिव चाहिए है तो आपके पास सिंगल डेरिवेटिव आपको लाना पड़ेगा। चलिए तो सबसे पहले मैं सिंगल डेरिवेटिव लेकर के आता हूँ। D y by d x equals to five cos x का हो जाएगा माइनस साइन एक्स और माइनस थ्री साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, ये हो गया। So this is d y by d x equal to minus five sine x minus three cos x. But अभी हमारा काम पूरा नहीं हुआ, अब हमको डबल डेरिवेटिव चाहिए है, तो again we are going to differentiate with x, तो ये लाइन लिखनी पड़ेगी, again differentiating with respect to x. तो क्या हो जाएगा, माइनस का फाइव साइन एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा कॉस एक्स, माइनस का थ्री कॉस एक्स का हो जाएगा minus sine x. So it will become minus five cos x plus three sine x. ये हमारे पास आ गया d two y by d x two. अब आ जाइए हमारे पास एल एच एस क्या है, तो एल एच एस हमारे पास है d two y by d x two plus y.
तो क्या करेंगे, इसमें पुट कर दीजिए। D two y by d x two हमारे पास कितना आया है? Minus five cos x plus three sine x. और y हमारे पास कितना आया है? Y हमारे पास आया है five cos x minus three sine x. तो फाइव कॉस एक्स से minus five cos x cancel और थ्री साइन एक्स से minus three sine x cancel. So answer हमारे पास कितना आ गया? Zero. So our answer is zero. तो यहाँ पे और यही हमको प्रूफ करना था, this is equals to R H S. बोलो क्लियर हो गया बेटा?
Yes sir.
तो एक मेथड तो हम एल एच एस और आर एच एस को लेके हम कर सकते हैं। अब एक मेथड आपको और बताता हूँ जिसमें आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को ही आंसर में कन्वर्ट कर देंगे, क्वेश्चन ही आंसर में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे? So this is method number two, second method. कैसे कन्वर्ट करेंगे देखिए बेटा, इसमें आपको गिवन क्या है, आपको गिवन है y is equals to five cos x minus three sine x. इसको इक्वेशन नंबर वन ले लो आप। चलो डिफरेंशिएट कर दो। D y by d x equals to five cos x का माइनस साइन एक्स और माइनस थ्री साइन एक्स का हो गया बेटा cos x. So it is minus five sine x minus three cos x, ठीक है ना, d y by d x. Again differentiating with respect to x, बेटा हम निकालेंगे क्या, d two y by d x two, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव साइन एक्स का हो गया कॉस एक्स और माइनस थ्री कॉस एक्स का हो जाएगा प्लस थ्री साइन एक्स, ये हो गया, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा आपको यहाँ पे उलट फेर करना है और आपका क्वेश्चन आपको दे।
Yes sir.
अगर आप यहाँ से माइनस साइन कॉमन ले लें, यदि आप माइनस साइन कॉमन ले लें, ओनली माइनस साइन, फाइव नहीं केवल माइनस साइन, ये लीजिए मैंने माइनस साइन कॉमन ले लिया, तो माइनस साइन कॉमन लेने पर आपके पास बच गया five cos x minus three sine x, ये बच गया। तो d two y by d x two की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस, और ध्यान से देखिए five cos x minus three sine x क्या था आपका, वाई था। बोलो बेटा था कि नहीं था?
Yes sir.
तो five cos x minus three sine x की जगह आप रख सकते हैं वाई। अब इस माइनस वाई को लेफ्ट साइड में ले ले जाइए, तो d two y by d x two plus y equal to zero. बोलिए आ गया समझ में?
Yes sir.
Hence proved. और यही आपको लेकर के आना था। क्लियर है? तो एक्चुअली आप कर क्या रहे हैं, आप कर क्या रहे हैं, आपके पास एक y का फंक्शन था, ये आपके पास एक y का फंक्शन था।
Yes sir.
तो जो बेटा y का फंक्शन होता है, इस y के फंक्शन को y is equal to f x को हम क्या बोलते हैं, सॉल्यूशन।
क्या बोलते हैं बेटा? सॉल्यूशन। और इस सॉल्यूशन को डिफरेंशिएट करके हम एक ऐसी इक्वेशन बना देते हैं जिसमें डेरिवेटिव के टर्म प्रेजेंट होते हैं। जैसे यहाँ पे हमने बनाया d two y by d x two equal to zero, इसी का यूज करके। तो ये जो चीज बनती है इसको हम बोलते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन। क्या बोलते हैं बेटा? Differential equation. ये हमारा एक कंप्लीट चैप्टर है बेटा डिफरेंशियल इक्वेशन का, जिसको हम डिटेल में पढ़ेंगे।
Differential equation.
So this is called differential equation, ठीक है ना। तो ऐसे भी हम कर सकते हैं। आप चाहो तो directly L H S R H S वाला सॉल्व कर लो, इसमें कोई ब्रेन नहीं लगना, मगर इसमें थोड़ा सा ब्रेन लगना है, माइनस माइनस कॉमन लेना पड़ सकता है, ठीक है ना। तो ऐसे इसको आप करेंगे। बोलो क्लियर?
Yes sir.
चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए एक क्वेश्चन और है जो एग्जाम में बहुत पूछा गया है। यस, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ये एग्जाम में बहुत आया है, इसको मैं बताना चाहता हूँ। ये भी ऐसे ही कुछ कुछ होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ये देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, y equals to tan inverse x का square, then show that x square plus one का whole square y two, y two मतलब डबल डेरिवेटिव, वाई टू मतलब डबल डेरिवेटिव, मैंने आज आपको बताया था d two y by d x two, और इसी को वाई डबल डैश भी बोलते हैं। क्लियर? और वाई वन का मतलब first derivative means d y by d x. Are you listening? सुन रहे हैं बेटा आप?
Yes sir.
हाँ, तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। आइए देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है और इसको हमको ये लेकर के आना है, ठीक है ना, ये लेकर के आना है। तो एक नई अप्रोच के साथ ये क्वेश्चन सॉल्व होगा और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए करते हैं इस क्वेश्चन को। सो, अब हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखिए आपके पास क्वेश्चन क्या दिया गया है? क्वेश्चन आपको दिया गया है if y equals to tan inverse x का होल स्क्वायर, तो आपको ये सब प्रूफ करना है, ये सब आपको प्रूफ करना है। अगर y equal to tan inverse x का होल स्क्वायर है देन आपको प्रूफ करना है x x square plus one का whole square y two plus two x equal to two. चलो ठीक है, जो प्रूफ करना है वो ठीक बात है। तो प्रूफ में हमें दो चीज दिख रही है, एक डबल डेरिवेटिव दिख रहा है वाई टू और एक सिंगल डेरिवेटिव दिख रहा है वाई वन। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा?
Yes sir.
बोलिए। चलिए तो स्टार्ट करेंगे कहाँ से? सिंगल डेरिवेटिव से, और लिखेंगे हम यहाँ पे differentiating with respect to x. तो हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, ये बन जाएगा डी बाई डी एक्स और ये बन जाएगा d by d x of tan inverse x का होल स्क्वायर, ठीक है।
तो क्या सॉल्व करने के लिए?
Yes sir.
काश तुम x होते तो t मानना पड़ेगा यहाँ पे तो d by d x equal to d by d t बन जाएगा। ये t का स्क्वायर मान लेंगे और यहाँ पे d t by d x. So d by d x equals to कितना हो जाएगा बेटा? Two t and d by d x of t की वैल्यू क्या है? टेन इनवर्स एक्स। यहाँ मुझे लिखना चाहिए let t equals to tan inverse x. जो दिक्कत दे रहा था उसको हमने टी मान ली। तो ये बेटा हमारे पास कितना हो गया? टेन इनवर्स एक्स। चलिए, तो यहाँ पे ये क्या बन जाएगा फ़ंक्शन हमारे पास? टू टी, यानी कि two tan inverse x, two tan inverse x और अपॉन में one upon one plus x square, A sorry into one upon one plus x square. ये मेरे पास आ गया d by d x. बोलिए क्लियर बेटा कि नहीं है यहाँ तक?
Yes sir.
चलिए तो हम फिर से लिख लेते हैं, d by D x हमारे पास आ चुका है। अब ये क्वेश्चन क्योंकि y1 और y2 की फॉर्म में है तो d by D x को मुझे y1 लिखना चाहिए। तो y1 multiplied y1 equal to two tan inverse x into one upon one plus x square. Clear कि not clear?
Yes yes sir.
बस देखिए, अब अब यहाँ पर यदि आप इसको डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको ये फ़ंक्शन बहुत परेशान कर देगा। दूसरा लॉजिक ये है कि देखिए y1 के साथ y1 के साथ बेटा x स्क्वायर प्लस वन का मल्टीप्लाई है। x स्क्वायर प्लस वन का क्या है? मल्टीप्लाई है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको एक लाइन लिखूं मैं तो क्या हो जाएगा देखिए, this is equals to two tan inverse into one हो जाएगा two tan inverse x upon one plus x square. अब मैं वन प्लस एक्स स्क्वायर को वाई वन के मल्टीप्लाई में ले लेता हूँ, तो वाई वन के मल्टीप्लाई में चला गया। यहाँ पर अकेला क्या बच गया बेटा? टू टेन इनवर्स एक्स। बोलो क्लियर है कि नहीं है?
Yes sir.
इसे आप इक्वेशन नंबर वन दे दें, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि अभी तक आपने वन किसी को दिया नहीं है। अब यहाँ पर आप इसको डिफरेंशिएट करें तब आपको समझ में आएगा। देखो <clears throat> यहाँ पर एक तरीका क्या था? एक तरीका ये था कि आप y1 निकालो, आप y2 निकालो। अब आप समझो कि यदि आप डायरेक्ट दो बार डिफरेंशिएट करोगे तो आपका कितना दिक्कत होने वाली है आपको। ये देखिए, क्योंकि ये डिनोमिनेटर है, न्यूमरेटर बहुत बड़े बड़े हैं, तो कर सकते हो, बस टाइम ज़्यादा लगेगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं हेर फेर करके कर रहा हूँ, मैनिपुलेट करके कर रहा हूँ। तो कैसे करूँगा मैं, फिर से यहाँ पे लिखूंगा differentiating with respect to x, तो d by d x of y one into one plus x square equal to d by d x of two tan inverse x. ठीक है बेटा,
Yes sir.
So what happened, first function into one plus x square का डिफरेंशिएशन बेटा कितना, वन का हो जाएगा जीरो, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा two x, plus second function one plus x square into differentiation of first function y one का। बेटा मैंने आपको बताया था कि वाई वन का मतलब होता है d y by d x. जब आप फिर से इसका डी बाई डी एक्स ले लोगे वाई वन का तो क्या बन जाएगा, d two y by d x two बन जाएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, वाई टू बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, वाई टू।
Y two.
तो ये जो टर्म है हमारा क्या बनने वाला है बेटा, वाई टू बनने वाला है, is equals to d by d x of two tan inverse two, two बाहर आ जाएगा और टेन इनवर्स एक्स का क्या हो जाएगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर। चलिए सॉल्व करते हैं। तो ये हो गया y one into two x plus one plus x square और वाई वन का फिर से डिफरेंशिएशन क्या बन गया बेटा, y two, and this is equals to two, two one जा two upon one plus x square. अब मैं क्या करूंगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर का इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा one plus x square into y one into two x. ये बेटा ये चीज़ पूरी ऊपर चली गई, चली गई ना,
Yes sir.
और वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square into y two equals to two, ये बन गया आपका फंक्शन। चेक कर लेता हूँ क्या यही पूछा गया था, वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square into y two, ये देख लीजिए यही बैठा हुआ है। चाहे इसे आप वन प्लस एक्स स्क्वायर कह दें या चाहे आप इसे एक्स स्क्वायर प्लस वन कह दें, यही चीज़ बैठी हुई है। इसको आपके प्रूफ करने वालों ने ऐसे लिख लिया है, एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square into y two, कोई दिक्कत नहीं है। Then two x into x square one, x square plus one into y one, क्या क्या बैठा है, टू एक्स तो हमारे पास टू एक्स भी है, हमारे पास वन प्लस एक्स स्क्वायर भी है और हमारे पास वाई वन भी है, इक्वल्स टू क्या आ रहा है, टू आ रहा है। तो मैं लिख सकता हूँ हेंस प्रूव्ड। बताइए क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Yes. तो क्या देखा आपने, आप यदि थोड़ा सा इधर का उधर कर देते हैं तो आपका क्वेश्चन बहुत ईजिली सॉल्व हो जाएगा, नहीं तो डायरेक्ट मेथड से आपको क्या निकालना पड़ता बेटा, सबसे पहले वाई वन निकालना पड़ता है यानी कि फर्स्ट डेरिवेटिव, फिर सेकेंड डेरिवेटिव निकालना पड़ता, फिर एल एच एस में आपको वाई वन और वाई टू दोनों की वैल्यू पुट करनी पड़ती, जो कि बहुत टफ बन जाता। क्लियर हुई मेरी बात आपको?
Yes sir.
ठीक है ना, इन्होंने भी इसी मेथड से किया है, है ना, हेर फेर वाली मेथड से। It is called in English manipulation method, मतलब इधर का उधर करना, उधर का इधर करना, कुछ एडजस्टमेंट करना अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन।
तो सर ये, ये पता कैसे कैसे चलेगा कि कब कौन सा मेथड अप्लाई करना है?
नहीं, आपको पता क्या करना है, वैसे सब में आप अप्लाई कर सकते हो। मैंने क्या बोला आपसे कि प्रूव that वाले क्वेश्चन में ये आपकी मर्जी है कि आपको क्या लगाना है। प्रूव that वाले क्वेश्चन, ये देखो वाई टू वाई वन बैठे हुए हैं साथ में, ठीक है ना।
Yes sir.
हाँ, अब आपको यदि सीधा सीधा लगाना है, बिल्कुल ब्रेन काम नहीं कर रहा है, तो लाइए निकालिए वाई वन वाई टू खिलाइए, एल एच एस को रख दीजिए, आर एच एस आ जाएगा। तो ये आपकी प्रैक्टिस के ऊपर है। ओके,
Yes sir.
आप कितनी प्रैक्टिस करके जाते हैं। हम नया बच्चा है, प्रैक्टिस नहीं करके गया तो सीधे सीधे पुट कर देगा भाई। ओके,
Yes sir.
चलिए तो करिए क्वेश्चंस बेटा।
Yes sir.